रेलवे में नौकरी का पिटारा खुल गया है। आरआरबी, एनटीपीसी के विभिन्न पदों के लिए कल से अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन के लिए रजिस्ट्रेशन लिंक 14 सितंबर से खुलेगा। योग्य और इच्छुक कैंडिडेट एप्लीकेशन लिंक एक्टिवेट होने के बाद फॉर्म भर सकते हैं। ऐसा करने के लिए कैंडिडेट्स को अपने रीजन की रेलवे की वेबसाइट पर जाना होगा। पदों की जानकारी के लिए आप R R B C D G dot G O V dot in पर लॉगिन कर सकते हैं। बताते चलें, इस रिक्रूटमेंट ड्राइव के माध्यम से कुल 11,588 पदों पर योग्य कैंडिडेट्स की नियुक्ति होगी। सिलेक्शन होने के बाद कैंडिडेट को ऑल इंडिया कहीं भी नियुक्ति मिल सकती है। इस भर्ती के तहत दो तरह के पद भरे जाएंगे। ग्रेजुएट पद यानी वे वैकेंसी जो ग्रेजुएशन पास किए उम्मीदवारों के लिए है, साथ ही अंडर ग्रेजुएट पद यानी वो वैकेंसी जो बारहवीं पास कैंडिडेट्स के लिए है। बताते चलें कि इन पदों से जुड़े डिटेल वैकेंसी के टाइप के हिसाब से अलग हैं। जैसे ग्रेजुएट पदों के लिए रजिस्ट्रेशन लिंक कल खुल रहा है, जबकि यूजी पदों के लिए लिंक 21 सितंबर के दिन खुलेगा। पहली कैटेगरी के तहत आवेदन करने की आखिरी तारीख 13 अक्टूबर है और दूसरी कैटेगरी यानी यूजी के तहत आवेदन करने की आखिरी तारीख 20 अक्टूबर रहेगी। यूजी पदों की एज लिमिट 18 से 33 वर्ष और ग्रेजुएट पास की एज लिमिट 18 से 36 वर्ष तय की गई है। आरआरबी एनटीपीसी के इन पदों पर सिलेक्शन वैकेंसी के मुताबिक कई चरण की परीक्षा पास करने के बाद होगा। जैसे स्टेशन मास्टर और ट्रैफिक असिस्टेंट पद के लिए सीबीटी एक दो, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। वहीं बाकी पदों के लिए भी ज़रूरत के मुताबिक सीबीटी एक दो, टाइपिंग स्किल टेस्ट, बीवी और मेडिकल राउंड इत्यादि आयोजित किए जाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस में अंतर पद के हिसाब से होगा।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।